नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing. और गाइस आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज हमारे पास है इंडिया का सबसे सस्ता 4G VoLTE Android smartphone और गाइस ये है आईटेल का A23 Pro। और गाइस आईटेल एक बहुत ही रिनाउंड स्मार्टफोन ब्रांड है जहाँ पे अंडर 6000 प्राइस ब्रैकेट इनके सबसे ज़्यादा स्मार्टफोन्स यहाँ पे सेल आउट होते हैं। और यहाँ पे first time under 4000 price bracket उन्होंने एक smart Android 4G VoLTE phone launch किया है, जिसमें आपको एंड्रॉयड 10 गो एडिशन भी देखने मिलता है, फेस अनलॉक जैसे फीचर्स उन्होंने प्रोवाइड किए और कई सारे और भी फीचर्स देखने मिलते हैं जिन्हें हम वीडियो में देखेंगे। सो डायरेक्टली हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। बट गाइस अनबॉक्सिंग शुरू करने से पहले इस स्मार्टफोन का हम करने वाले गिव अवे, तो इस खुशी में इस वीडियो को लाइक कीजिए और बाकी सारे गिव अवे के इंस्ट्रक्शंस आपको वीडियो में पता चलेंगे। So let's get started. So यहाँ पे बॉक्स के आगे की तरफ आपको आईटेल की बैजिंग प्रोवाइड की है, Jio एक्सक्लूसिव की भी बैजिंग उन्होंने प्रोवाइड की है और फोन की एक्चुअल इमेज आपको देखने मिलती है। बॉक्स के पीछे की तरफ यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं उसके कई सारे फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशन जिन्हें हम वीडियो में देखेंगे। और गाइस जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले यहाँ पे आपको देखने मिलता है वो actual smartphone. Initial first impressions काफी बढ़िया टेक्सचराइज बैक के साथ आपको ये फोन देखने मिलता है, तो इसे फिलहाल हम रखते हैं साइड में। उसी के साथ नीचे के कंपार्टमेंट में यहाँ पे उन्होंने उसका पावर चार्जिंग ब्रेक प्रोवाइड किया है। उसी के साथ एक माइक्रो यूएसबी केबल आपको देखने मिलती है और फिर यहाँ पे आपको देखने मिलती है उसकी बैटरी जो है 2400 mAh की और ये काफी स्लीक बैटरी है। और फाइनली यहाँ पे आपको देखने मिलता है उसका क्विक स्टार्ट गाइड और वारंटी कार्ड। तो सबसे पहले इसके ऊपर का जो प्लास्टिक रैप है उसे हम रिमूव करते हैं और उसके बाद जो पीछे का बैक पैनल है उसे ओपन करना है और यहाँ पे जो बैटरी है उसे इंसर्ट करना है और फिर हम करते हैं इसे पावर ऑन। और आप देख सकते हो जैसे ही यहाँ पे पावर ऑन होता है आपको एक प्रॉम्प्ट देखने मिलेगा कि इसके अंदर आपको सिम कार्ड इंसर्ट करना है। सो गाइस यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि सबसे पहला सिम स्लॉट है उसमें आपको Jio का सिम कार्ड इंसर्ट करना है और दूसरे सिम स्लॉट में आप कोई भी सिम कार्ड इंसर्ट कर सकते हो। सो यहाँ पे हमने एयरटेल सिम कार्ड इसमें इंस्टॉल किया था और दोनों भी सिम कार्ड काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ पे वर्क करते हैं। एंड बट ऑब्वियस अगर आप Jio सिम कार्ड इसमें फर्स्ट टाइम इंस्टॉल कर रहे हो तो आपको टू फोर्टी नाइन का रिचार्ज भी यहाँ पे करना है, जहाँ पे आपको इसमें थ्री थाउजेंड रुपीज़ के बेनिफिट्स भी मिलेंगे और सारी डिटेल्स आपको स्क्रीन के ऊपर विजिबल हो जाएंगे, तो आप उन्हें पॉज करके यहाँ पे पढ़ सकते हो। और गाइज यहाँ पे हम करेंगे इसमें बाकी सारी चीजें सेटअप। सो गाइज ये है वो एक्चुअल फोन। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूँ इसके फिजिकल ओवरव्यू की। तो यहाँ पे उन्होंने सफायर ब्लू कलर इसमें प्रोवाइड किया है, जहाँ पे इसका जो बैक पैनल है उस पर काफी बढ़िया टेक्सचर उन्होंने प्रोवाइड किया है। उसी के साथ ये कंप्लीट फोन आपको प्लास्टिक बिल्ड में देखने मिलता है। और स्पेसिफिकली अगर मैं इसके पोर्ट्स की बात करूँ तो नीचे की तरफ उन्होंने एक माइक प्रोवाइड किया है। राइट हैंड साइड पे आपको देखने मिलता है volume up, volume down, power button. ऊपर की तरफ उन्होंने 3.5 mm का जैक, एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट प्रोवाइड किया है। और यहाँ पे जो बैक पैनल है उसे ओपन करते आपको दो सिम कार्ड स्लॉट्स इसमें देखने मिलेंगे और एक एक्सटर्नल मेमोरी कार्ड का भी स्लॉट उन्होंने प्रोवाइड किया है। एंड उसी के साथ यहाँ पे स्क्रीन के नीचे की तरफ आपको कुछ टच कैपेसिटिव बटन्स भी देखने मिलते हैं। पीछे और आगे दोनों भी तरफ उन्होंने एलईडी फ्लैश लाइट प्रोवाइड की है कैमरा यूज के लिए। सो गाइज ओवरऑल इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है प्राइसिंग के हिसाब से बहुत ही बढ़िया है।
फिर हम बढ़ते हैं इसके डिस्प्ले की तरफ, तो यहाँ पे आपको 5 इंच का फुल वाइड वीजीए डिस्प्ले उन्होंने प्रोवाइड किया है, जो यहाँ पे आता है 480p रेजोल्यूशन के साथ। और जब भी हम इस फोन को यूज कर रहे थे यहाँ पे काफी बढ़िया तरीके से मुझे कलर्स विजिबल हो रहे थे। कॉन्ट्रास्ट रेशियो भी इस फोन का काफ़ी अच्छा है। अगर आप इसे इंडोर लाइटिंग कंडीशंस या फिर आउटडोर लाइटिंग कंडीशंस में भी यूज़ करते हो तो काफ़ी बढ़िया तरीके से फोन की ब्राइटनेस आपको विजिबल हो जाती है। एंड गाइस उसी के साथ हम बढ़ते हैं इस फोन के सबसे क्रूशियल फैक्टर की तरफ, जो है इसका प्रोसेसर। सो यहाँ पे उन्होंने 1.4 गीगाहर्ट्ज का क्वाड कोर प्रोसेसर इसमें प्रोवाइड किया है और यहाँ पे आपको out of the box Android 10 Go edition देखने मिलता है। सो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एंड्रॉइड यूआई एक्सपीरियंस भी देखने मिलता है। काफ़ी स्मूथली यहाँ पे सारे एप्लीकेशन चल जाते हैं और इसका यूआई भी यहाँ पे लैग नहीं करता है। सो गाइज ये जो Android 10 Go edition UI है ये बेसिकली ऑप्टिमाइज्ड किया है लो एंड फोन्स के लिए और यहाँ पे ये काफ़ी बढ़िया तरीके से वर्क करता है। मेमोरी और स्टोरेज की अगर मैं बात करूँ तो वन जी बी रैम के साथ आता है, एट जी बी का इंटरनल स्टोरेज भी उन्होंने प्रोवाइड किया है। एक्सटर्नली यहाँ पे आप थर्टी टू जी बी का भी मेमोरी कार्ड इसमें इंस्टॉल कर सकते हो। सो गाइज यहाँ पे अगर आप मल्टीटास्किंग की बात कर रहे हो तो मल्टीटास्किंग बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे हो जाता है और यहाँ पे जितने भी सारे बेसिक एप्लीकेशन है काफ़ी स्मूथली वर्क करेंगे। और उसी के साथ बहुत सारे लोग मुझे यहाँ पे गेमिंग के बारे में पूछेंगे। हालांकि ये फोन जो है गेमिंग ओरिएंटेड फोन नहीं है, बट फिर भी यहाँ पे हमने बेसिक गेम्स इसमें ट्राई किए, जैसे कि बीच बगी रेसिंग गेम, और बीच बगी रेसिंग गेम काफ़ी स्मूथली यहाँ पे वर्क कर रहा था, कोई भी लैग हमें महसूस नहीं हुआ। और थोड़े हाई एंड गेम्स की अगर मैं बात करूँ जैसे कि एसफाल्ट 8, तो एसफाल्ट 8 भी यहाँ पे काफ़ी डिसेंटली वर्क कर रहा था। सो जी हाँ गाइस, कैजुअल गेमिंग के लिए या फिर बेसिक गेमिंग के लिए आप इस फोन को यूज़ कर सकते हो। एंड प्लस गाइस आजकल के पैंडमिक सिचुएशन पे स्कूल फ्रॉम होम हो चुके हैं, जहाँ पे बच्चों को ऑनलाइन लेक्चर्स अटेंड करने पड़ते हैं। सो उनके लिए काफ़ी बजट फोन है जहाँ पे इतने कम प्राइस में वो लोग ऑनलाइन लेक्चर्स भी यहाँ पे अटेंड कर सकते हैं। एंड प्लस यहाँ पे अगर आपको कॉन्टेंट वॉच करना है जैसे कि यूट्यूब हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, अमेजॉन प्राइम वीडियोज हो गए, वो सारे कॉन्टेंट्स आप इसमें काफ़ी आसानी से और बढ़िया तरीके से वॉच कर सकते हो। उसी के साथ हम बढ़ते हैं इसके कैमरा की तरफ, तो यहाँ पे आपको बेसिक कैमरा सेटअप उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो पीछे की तरफ आपको 2 मेगापिक्सल का कैमरा देखने मिलता है विथ फ्लैश लाइट। फ्रंट में उन्होंने वीजीए कैमरा प्रोवाइड किया है विथ फ्लैश लाइट। और यहाँ पे कैमरा यूआई की अगर मैं स्पेसिफिकली बात कर रहा हूँ तो फोटो मोड हो गया, पोर्ट्रेट मोड हो गया, वीडियो मोड आपको देखने मिलता है जहाँ पे आप 720p का भी वीडियो रिकॉर्डिंग इसमें कर सकते हो। सो यहाँ पे इस कैमरा की हेल्प से हमने कुछ सैंपल इमेजेस यहाँ पे क्लिक किए जहाँ पे आपको डिसेंट इमेजेस देखने मिलते हैं। आउटडोर लाइटिंग कंडीशंस पे भी क्लिक किए, इंडोर लाइटिंग कंडीशंस में भी क्लिक किए और गाइज ओवरऑल आप देख सकते हो काफी डिसेंट इमेजेस यहाँ पे कैप्चर हो चुके हैं। उसी के साथ हम बात करेंगे इसके सिक्योरिटी की, तो यहाँ पे फ्रंट कैमरा की हेल्प से आप फेस अनलॉक भी इसमें सेट कर सकते हो और आप देख सकते हो यहाँ पे 0.2 सेकंड्स में ही आपका फोन यहाँ पे फेस अनलॉक की हेल्प से अनलॉक हो जाता है। सो जी हाँ गाइस, सिक्योरिटी वाइज यहाँ पे फेस अनलॉक का फीचर आपको देखने मिलता है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इसके स्पीकर की, तो यहाँ पे फ्रंट फायरिंग स्पीकर उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो यहाँ पे मैं एक सैंपल वीडियो प्ले करूंगा जिसमें आप सुन सकते हो इसकी साउंड क्वालिटी।
सो गाइज ओवरऑल यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी देखने मिलती है। फिर हम बढ़ते हैं इसके बैटरी की तरफ, तो यहाँ पे आपको 2400 mAh की रिमूवेबल बैटरी उन्होंने प्रोवाइड की है और प्लस यहाँ पे आपको सुपर पावर सेविंग मोड भी देखने मिलता है, जहाँ पे आपका फ़ोन यहाँ पे ब्लैक एंड व्हाइट में टर्न ऑन हो जाता है, जहाँ पे आप सिर्फ कॉलिंग और एसएमएस इसमें यूज़ कर सकते हो। सो यहाँ पे आप टिपिकल यूसेज पे एक दिन की बैटरी लाइफ आपको देखने मिलती है। सुपर सेवर मोड में आप दो दिन तक इस फोन को यूज़ कर सकते हो। सो गाइज ये जो आईटेल का A23 Pro smartphone है, ये है dual four G V O L T smartphone, जहाँ पे अगर मैं इसके प्राइसिंग की बात करूँ तो three thousand eight hundred ninety nine rupees की प्राइस में अवेलेबल मिल जाता है। और इसे परचेस करना है तो आप डायरेक्टली रिलायंस डिजिटल के स्टोर पे जाके इसे परचेस कर सकते हो। माई Jio स्टोर पे आपको सारे स्टोर्स पे ये अवेलेबल मिल जाएगा। And guys never the least यहाँ पे more than two lakh plus touch point store है, उस पर भी आपको ये स्मार्टफोन अवेलेबल मिल जाएगा। सो गाइज आजकल के पैंडमिक सिचुएशन में जिस स्टेट में लॉकडाउन नहीं है उस स्टेट में आप डायरेक्टली स्टोर पे जाके इसे परचेस कर सकते हो। और अगर आपके स्टेट में लॉकडाउन है तो डायरेक्टली आप रिलायंस डिजिटल के ऑफिशियल साइट पे जाके इसे बुक करके आपके घर पे आपको ये फ़ोन डिलीवर हो जाएगा। सो गाइस स्टेट वाइज आप देखिए और उस हिसाब से आपका फ़ोन परचेस कीजिए। जितने भी सारे लिंक्स है परचेस के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ड्रॉप कर दूंगा। और अभी हम आते हैं इसके गिव अवे की तरफ। सो गाइस इसका जो गिव अवे ना होगा ट्विटर पे ना होगा इंस्टाग्राम पे, कंप्लीटली ये टाइम होगा यूट्यूब पे। सो यहाँ पे बस आपको तीन स्टेप्स इसमें फॉलो करना है। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, इसके नीचे कमेंट करना है अच्छे से दो लाइन इस पर्टिकुलर स्मार्टफोन के बारे में with your mail ID. Mail ID डालना बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी है। अगर मैं रैंडमली आपको यहाँ पे विनर सिलेक्ट करता हूँ तो उसी मेल आईडी पे फर्दर कम्युनिकेशन होगा इसके गिव अवे, मतलब कैसे मैं आपको डिस्पैच करूंगा। सो गाइज ये चीज़ ध्यान में रखनी है, तीन स्टेप आपको फॉलो करना है एंड दैट्स इट। यही स्टेप्स करने पे आप यहाँ पे गिव अवे में एंटर हो जाओगे। एंड गाइज बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही टेक रिलेटेड अनबॉक्सिंग के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज़ मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।